सब्सक्राइब कीजिए लर्न विद ज़ैनब चैनल को और बेल आइकॉन को दबाना मत भूलिएगा, ये बिल्कुल फ्री है। अस्सलामुअलैकुम, आज मैं आपके साथ शेयर कर रही हूँ Bangda Fish Fry बनाने की रेसिपी। इसको हम तवे पे फ्राई करेंगे। इसको आप तवे पे फ्राई करके खाएंगे तो बहुत ही टेस्टी लगती है ये। तो चलिए Bangda Fish Fry बनाने के लिए हमें क्या-क्या चाहिए देखते हैं। Bangda Fish Fry बनाने के लिए हम लेंगे बांगड़ा फ़िश। इसको हमने वॉश करके रखा हुआ है। इस फ़िश के ऊपर साइड में बहुत ही ज़्यादा कांटे होते हैं, इसलिए फ़िश वाले भैया ने इसको निकाल दिया है। आप भी हो सके तो निकलवा लीजिएगा। फ़िश के ऊपर लगाने के लिए मसालों में हम लेंगे कॉर्नफ्लोर, तेल, turmeric, salt, red chilli powder, नींबू का रस। अब हम इसको एक साइड में रख देंगे। इधर हम एक प्लेट ले लेंगे, इसके अंदर सारे मसालों को ऐड कर देंगे। Cornflour, turmeric, red chilli powder, salt, lemon juice और तेल, इन सबको अच्छे से मिक्स कर लेंगे। आप इसमें रेडी मिक्स पाउडर भी ऐड कर सकते हैं। हम यहाँ पर घर के मसालों से ही फ़िश फ्राई करेंगे। इसमें थोड़ा सा पानी भी ऐड करके मिक्स कर लें। पेस्ट हमारा बनकर तैयार है। इसको हम अब फ़िश के ऊपर अप्लाई कर देंगे, अच्छे से लगाएंगे। जहाँ पर हमने कट लगवाए हैं उसके अंदर भी इसको अच्छे से लगाएं। फ़िश को टर्न करके पीछे वाली साइड भी अच्छे से लगाएंगे। इसके अंदर भी मसाला अच्छे से लगाएंगे। फ़िश को हमने मसाला अच्छे से लगा दिए हैं। जो बाकी बचे हैं उनको भी इसी तरह मसाला लगाएंगे। तो अब ये सारे तैयार हो गए हैं। अब हम इनको रेफ्रिजरेटर में मैरिनेट होने के लिए आधे घंटे तक रख देंगे। फ़िश हमारी अच्छे से मैरिनेट हो चुकी है। अब हम इसको फ्राई कर लेंगे। एक तवे के ऊपर हम ऐड कर देंगे दो टेबलस्पून तेल। इसको गर्म होने के बाद हम फ़िश को ऐड कर देंगे। इसके ऊपर हम जो फ़िश का मसाला बचा हुआ था उसको लगा देंगे। गैस को हाई टू मीडियम फ्लेम पे रख के इनको फ्राई करेंगे। अब हम इनकी साइड को बदल देंगे। अब हम फिर से एक बार साइड को बदल देंगे। फ़िश हमारी अच्छे से फ्राई हो चुकी है। अब हम इसको प्लेट आउट कर लेंगे। बाकी की बची हुई फ़िश को भी इसी तरह से फ्राई कर लेंगे। अब हम सभी फ़िश को एक तवे पे ऐड कर देंगे। इसकी साइड को बदल बदल कर दो मिनट तक भून लेंगे।
ऐसा करने से फ़िश हमारी बहुत ही क्रिस्पी बनती है।
तो ये लीजिए हमारी मज़ेदार सी Bangda Fish Fry बनकर तैयार है। तवे पे फ्राई हुई फ़िश बहुत ही मज़े की बनी हुई है।
हमने इसके साथ प्याज और नींबू को रखा हुआ है। आप फ़िश के ऊपर नींबू को लगा के खाएंगे तो बहुत ही टेस्टी लगेगी।
आप भी इस तरह से फ़िश तवे पे फ्राई करके खाएं, बहुत ही मज़े की है। उम्मीद है आपको हमारी ये बांगड़ा तवे पे फ्राई हुई फ़िश पसंद आई होगी। अगर पसंद आई हो तो लाइक शेयर सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकॉन को दबाना मत भूलिएगा। इंशाअल्लाह मैं फिर आपसे बहुत जल्द मिलूंगी एक नई रेसिपी के साथ। तब तक आप अपना ख्याल रखिएगा। अल्लाह हाफिज़। Thanks for watching. Please like, share, subscribe. Thank you.